आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो, उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ Download Now Hello guys, चले देख लेते हैं मारा अगला Question कैसे होगा If 3 की Power 2N-1 is equal to 1 upon 27 की Power N-3 तो हमसे N की Value पूछ रहे हैं क्या होगी और 4 Option दिये हैं तो देखें इस Question को Solve करने के लिए हम एक तरीका यूज करते हैं जिसे कहते हैं Equating the Base है ना तो यह तरीका पर इक क्या होता है देखें हम यहाँ पर Base से Equal कर देखें देखें मेरे को 3 दिख रहा है तो एक काम करते हैं हर एक चीज को 3 की Power में लेकर आते हैं तो यह हो जाएगा 3 की Power 2N-1 is equal to 1 upon 27 क्या होता है 27 को मैं लिख सकता हूँ 3 की Power 3 multiplied by whole Power N-3 है ना अब मेरी एक Identity होती है that is A की Power M whole Power N is equal to A की Power MN तो चलिए उसको यहां में लिख देता हूँ तो यह हो जाएगा 3 की Power 2N-1 is equal to 1 upon 3 की Power 3N-9 और also we have one more Identity that is 1 upon A की Power M is equal to A की Power M है ना तो उसका भी उसका लेते हैं तो it implies 3 की Power 2N-1 is equal to 3 की Power minus of 3N-9 राइट यह हो गया तो अब देखिए value of N के लिए हम क्या करेंगे since the bases are equal compare the exponents power को आप compare कर लीजे यह powers को compare करते हैं तो क्या आ जाएगा 2N-1 is equal to minus of 3N-9 राइट विच इंप्लाइज 2N-1 is equal to 9-3N या फिर 5N is equal to 10 और N is equal to 2 तो N is equal to 2 यहां पर हमारा आ गया और हमें दिखाया कि option number 4 में सेम चीज लिखी है तो यही हमारा सही option होगा कैसे किया I hope you guys understood बहुत basic था equating the base का तरीका यूज़ करके and I hope आगे ऐसे आने अलोकिशन आप खुद से कर लागे Thank you Classics से 12 से लेके Need IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भर हो सा आज जी डाउनलोड करें डाउटने टाप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8444 सुपर